पिछले महीने की बात है, भारत के जो फॉरेन सेक्रेटरी हैं मिस्टर विनय सिंह क्वात्रा, ये Bangladesh के दौरे पर गए थे। आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं, इन्होंने Bangladesh की प्रधानमंत्री शेख हसीना जी के साथ मुलाकात करी थी और मुलाकात में इन्होंने ये कहा था कि Bangladesh जो तीस्ता नदी के ऊपर एक मेगा हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट को प्लान कर रहा है, India आपसे रिक्वेस्ट करता है कि उस प्रोजेक्ट को India को दिया जाए और हम लोग आपकी उस प्रोजेक्ट को बिल्ड करने में हेल्प करना चाहते हैं। आप लोग यहाँ पे देख भी सकते हैं, ये वाली खबर पिछले महीने की ही है और ये वाला जो प्रोजेक्ट था India इसमें रेस में लगा हुआ था, लेकिन दोस्तों चाइना भी इस प्रोजेक्ट को पाने की रेस में लगा हुआ था। उस समय जब ये वाला हमें स्टेटमेंट देखने को मिला, उसी समय Bangladesh के फॉरेन मिनिस्ट्री के स्पोक्स पर्सन ने एक यहाँ पे स्टेटमेंट दिया कि हम लोग ये प्रोजेक्ट किसको देंगे इसका फैसला लेने से पहले we will take into cognizance the geopolitical issues. और ऐसा लग रहा था कि शायद Bangladesh ये वाला प्रोजेक्ट भारत को दे सकता है, लेकिन दोस्तों आज हमें उस चीज़ का जो फाइनल आउटकम है वो देखने को मिल चुका है। आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं, in a very very surprising news for India, Bangladesh ने डिसाइड किया है कि वो वाला जो प्रोजेक्ट है वो भारत को नहीं बल्कि वो चीन को दिया जाएगा। ये वाला जो स्टेटमेंट है, ये वाला जो अनाउंसमेंट है, ये अगेन Bangladesh की प्रधानमंत्री श्रीमती शेख हसीना जी के ही द्वारा अपने ही पार्लियामेंट में खड़े होकर कहा गया है कि हम लोग जो हैं इस प्रोजेक्ट को चीन को देने वाले हैं और इसके लिए वन बिलियन डॉलर से भी बड़ा का लोन है जो कि हम लोग चाइना से ही लेने वाले हैं। ये अपने आप में एक बहुत ही ज़्यादा शॉकिंग डेवलपमेंट बन जाती है भारत के लिए। वैसे तो इसके बहुत सारे कंसर्निंग रीजंस हैं, लेकिन सबसे बड़ा रीज़न यही है कि क्योंकि ये वाला प्रोजेक्ट तीस्ता नदी के ऊपर ही बनने वाला है, तो दोस्तों ये भारत का जो हमारा नैरो Chicken Neck Corridor है उसके बिल्कुल नज़दीक में जाकर के अब एक ऐसा प्रोजेक्ट है जो कि चाइना की मदद से बनने वाला है। तो ये अपने आप में भारत के लिए सिक्योरिटी कंसर्न्स भी खड़े कर देता है। बात करेंगे इस पूरे प्रोजेक्ट के बारे में, क्या है ये प्रोजेक्ट, क्या Bangladesh प्लान कर रहा है एंड आखिरकार इससे भारत को क्या-क्या नुकसान देखने को मिल सकता है। आइए शुरू करते हैं मेरे साथ। मेरा नाम है अनिरुद्ध। यदि आप लोग हमें फॉलो करना चाहते हैं, हमारे लेक्चर्स के अपडेट्स को प्राप्त करना चाहते हैं, तो यहाँ पर दिए गए टेलीग्राम चैनल्स के माध्यम से ऐसा कर सकते हैं। ऑल राइट, सबसे पहले हमें तीस्ता नदी की लोकेशन और उसके फ्लो के बारे में जानना होगा। तीस्ता की जो नदी है ये भारत में सिक्किम में ओरिजिनेट करती है। जगह का नाम है चुनथांग। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये दोस्तों सिक्किम का हमारा प्रदेश है। यहाँ से तीस्ता नदी ओरिजिनेट करती है। उसके बाद ये दक्षिण की तरफ जाना शुरू करती है और इसका जो मेजर फ्लो है वो हमें भारत में ही देखने को मिलता है। पार्टली ये सिक्किम में फ्लो करती है, उसके बाद ये वेस्ट बंगाल का जो नॉर्दर्न एरिया है, northern part of West Bengal, वहाँ पे फ्लो करती है एंड then eventually ये Bangladesh में एंट्री कर जाती है, जहाँ पर आप देख सकते हैं इसका थोड़ा सा जो फ्लो है ये Bangladesh में भी हमें देखने को मिल जाता है। और इवेंचुअली ये सारा फ्लो करने के बाद Bangladesh में जा, ब्रह्मपुत्रा में जाकर के एक सहायक नदी की तरह उसमें मिल जाती है और इसीलिए तीस्ता नदी को ब्रह्मपुत्रा की एक ट्रिब्यूटरी नदी भी यहाँ पर कहा जाता है। नाउ Bangladesh यहाँ पर तीस्ता नदी जो कि Bangladesh के अंदर फ्लो करती है, इतना वाला जो ये वाला पार्ट है, इसके लिए एक बहुत ही बड़ा इकोनॉमिक प्रोजेक्ट प्लान कर रही है। असल में प्रॉब्लम क्या है, Bangladesh का जो ये वाला उत्तरी हिस्सा है यहाँ पे जनसंख्या की आबादी बहुत ही ज़्यादा है। इनफैक्ट केवल जनसंख्या नहीं, वहाँ पर पॉपुलेशन डेंसिटी भी बहुत ज़्यादा है जो कि उस तीस्ता नदी के ऊपर भारी रूप से डिपेंडेंट है। लेकिन प्रॉब्लम्स क्या होती है, कभी-कभी यहाँ प्रॉब्लम्स होती हैं फ्लड्स की, और उसी के टाइम जब फ्लड्स आते हैं तो सॉइल इरोजन होता है, और जब गर्मियों का टाइम आता है तो उस टाइम पे वाटर स्कैर्सिटी की प्रॉब्लम यहाँ पे देखने को मिलती है। इसीलिए Bangladesh यहाँ पर एक बहुत बड़ा बराज बनाने का प्लान कर रहा है, जिसकी मदद से वो बेसिकली जो तीस्ता नदी का पानी है उसको कंटेन करने का प्रयास करेगा उसी जगह पे, सो that जो ये वाले लोग हैं, जो यहाँ पे आसपास लोग रहते हैं, इनको जो पानी की कमी है वो गर्मियों के टाइम पे महसूस ना हो सके। और इसी के लिए Bangladesh ने प्लान किया है कि एक मेगा हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट है जिसको कि यहाँ पर बनाया जाएगा। ये वाली अनाउंसमेंट जब Bangladesh ने करी थी, आज से डेढ़ दो साल पहले की बात है, इमीडिएटली चाइना ने कहा हम लोग आपको ये वाला प्रोजेक्ट बना के देंगे। अक्टूबर 2022 की आप लोग यहाँ पे देखिए, चाइना की फॉरेन मिनिस्ट्री की पहले जो स्पोक्स पर्सन थे उन्होंने कहा कि हम लोग इस प्रोजेक्ट को विजिट करेंगे, और चाइनीज़ इंजीनियर्स ने कहा कि हम लोग जो भी आप लोग इसमें करना चाहते हैं, रिवर की ड्रेजिंग हो, कोई बराज बनाना है, सब कुछ हम लोग आपके लिए करने को तैयार हैं। इनफैक्ट पिछले ही साल दिसंबर 2023 में जो चाइना के एनवॉय हैं Bangladesh में, उन्होंने फिर से ये कहा कि हम लोग फिर से अगर आपको इंटरेस्ट है तो हम लोग आपके लिए ये वाला प्रोजेक्ट बनाने में इंटरेस्टेड हैं। ऑब्वियसली जब चाइना यहाँ पे इतना इंटरेस्ट शोकेस कर रहा था तो India ने भी कहा कि हम लोग भी ऑब्वियसली यहाँ पर आपके लिए प्रोजेक्ट बनाने में तैयार हैं। India के लिए ये करना बहुत ज़रूरी था, because अगर आप देखें तीस्ता एक ट्रांस बाउंड्री रिवर है, मतलब कि दोनों ही देशों में फ्लो करती है, और इवन आपको मालूम होगा तीस्ता की जो हिस्ट्री है ये एक डिस्प्यूटेड नदी है, इसलिए India ने कहा कि हम लोग भी एज अ गुडविल जेस्चर अगर आपको कोई प्रोजेक्ट बनाना है तो हम लोग आपके लिए ये वाला प्रोजेक्ट बनाने के लिए तैयार हैं। ये दोनों रेस चल रही थी, लेकिन दोस्तों सडनली हम देखते हैं कि Bangladesh की पीएम शेख हसीना अपने ही संसद में ऐलान कर देती हैं कि हम लोग इस प्रोजेक्ट को चाइना को सौंपने वाले हैं और इसके लिए जो भी लोन्स लेने होंगे वो हम लोग चाइना से लेंगे, जो भी यहाँ पर कंपनीज काम करेंगी वो चाइना की ही कंपनीज यहाँ पर काम करने वाली हैं। नाउ इसके सीधे सीधे तौर पे बात करूं तो भारत को दो बड़े नुकसान होने वाले हैं। नंबर वन, अगर हम बात करते हैं ये तीस्ता नदी, मैंने आपको बताया क्रॉस बाउंड्री नदी है, और इसमें भी अगर आप देखें 83% जो इसका फ्लो है दोस्तों वो भारत में होता है, केवल 17% इसका जो फ्लो है वो Bangladesh में होता है। लेकिन अगर Bangladesh यहाँ पे इस प्रोजेक्ट को चाइना को सौंप देता है तो ये वाला जो वाटर फ्लो का डेटा है ये चाइना के साथ सीधे तौर पे शेयर होने लग जाएगा। That is directly very very crucial for India. और ये अगर सारा का सारा फ्लो यहाँ पे चाइना के पास जाता है, आप सभी जानते हैं कि जो कंपनियाँ यहाँ पे अक्सर चाइना की काम करती हैं वो अक्सर उनकी पीएसयू कंपनियाँ होती हैं, कोई प्राइवेट कंपनियाँ नहीं होती। और अगर पीएसयू कंपनियाँ काम कर रही हैं तो समझ लीजिए कि वो सारा का सारा डेटा चाइना की सरकार के पास भी पहुँच जाएगा। नंबर दो, जो कि सबसे ज़्यादा क्रूशियल चीज़ मानी जाती है, ये वाला जो प्रोजेक्ट है, इस मैप को फिर से देखिए। ये दोस्तों तीस्ता नदी पे यहाँ पे प्रोजेक्ट प्लान किया जा रहा है। आप खुद देख सकते हैं कि ये Chicken Neck Corridor के कितना नज़दीक है। और Chicken Neck Corridor या फिर सिलीगुड़ी कॉरिडोर भारत का इकलौता रास्ता है जिससे हम लोग नॉर्थ ईस्ट India के साथ कनेक्ट करते हैं। और अगर इतनी नज़दीक में आकर के चाइना अपने कंपनीज को स्टेशन करेगा, अपने अधिकारियों को स्टेशन करेगा, तो ये अपने आप में भारत के लिए बहुत ही ज़्यादा कंसर्निंग सिचुएशन बन जाएगी। Not just from the economic point of view, लेकिन मेनली स्ट्रेटेजिक और सिक्योरिटी पॉइंट ऑफ व्यू से भी ये भारत के लिए बहुत बड़ा नुकसान माना जाएगा। देखते हैं क्या होता है, लेकिन इसमें एक कंसर्न है, क्योंकि तीस्ता एक ट्रांस बाउंड्री नदी है और अगर Bangladesh मान लीजिए कोई भी डोमेस्टिक प्रोजेक्ट वहां पे करने का प्लान करती भी है तो एक्सपर्ट्स ये मानते हैं कि India के कंसेंट के बगैर Bangladesh अपने इस मास्टर प्लान को आगे नहीं बढ़ा सकती है। और आप सभी जानते हैं कि इसमें वेस्ट बंगाल सरकार का भी एक बहुत बड़ा से होगा कि वो लोग यहाँ पर इसमें जो अग्रीमेंट है जो कि ऑलमोस्ट पिछले 10-12 साल से अटका हुआ है, क्या वो लोग इसको साइन करेंगे, क्या वो लोग यहाँ पर अपना कंसेंट देंगे या नहीं देंगे, उसके बगैर Bangladesh यहाँ पे आगे नहीं बढ़ पाएगा। इसीलिए देखना होगा कि एग्जैक्टली इसमें प्रोसीडिंग्स क्या होने वाली हैं, लेकिन जो भी होगा इसमें India को बहुत ही ध्यान से आगे बढ़ने की आवश्यकता है। आप लोग क्या सोचते हैं हमें बता सकते हैं कमेंट सेक्शन में। जाने से पहले दोस्तों बताना चाहूँगा कि 2023 के एग्जामिनेशन में जिसका फाइनल रिजल्ट आ चुका है, Unacademy के लर्नर्स के द्वारा बहुत ही शानदार परफॉर्मेंस करके दिखाया गया है। टॉप 10 में 4 लर्नर्स, पूरी लिस्ट में 300 से भी अधिक लर्नर्स ऐसे थे जो कि Unacademy के साथ जुड़ कर के अपनी तैयारी कर रहे थे। आप भी अपनी तैयारी हमारे साथ जुड़ के शुरू कर सकते हैं, चूँकि हमारे अब Offline सेंटर्स नई दिल्ली के Karol Bagh में, नई दिल्ली के मुखर्जी नगर में और उत्तर प्रदेश के प्रयागराज में आ चुके हैं। सभी सेंटर्स में हम लोग आपके लिए जीएस कोर्सेज और उन जीएस कोर्सेज के साथ साथ CSAT, essay writing, current affairs coverage, educator interaction और साथ में टेस्ट सीरीज, सभी चीज़ें बिल्कुल निःशुल्क अवेलेबल करवा रहे हैं। फिर भी आपको कोई डाउट है तो आप सेंटर्स को विजिट कर सकते हैं या फिर नीचे दिए गए फ़ोन नंबर्स पर आप लोग फ़ोन भी कर सकते हैं। Thank you so much for listening, stay tuned and stay safe.